This is Bilal for videowaliSarkar भाई फाइनली मैं आप लोगों के साथ Honor 90 को यहां पर शेयर कर सकता हूं। बाय the time ये वीडियो अपलोड होगी Honor 90 जो है वो ऑफिशियल हो चुका होगा। इसका लाइट वर्जन ऑलरेडी इस चैनल के ऊपर पोस्ट हो चुका है, लेकिन ये वो मोबाइल फोन है जिसके बारे में एक्साइटमेंट सबसे ज्यादा है। उसकी रीजन ये है कि Honor की जो नंबर सीरीज है ना, ये एक बहुत ही यूनिक सीरीज इसलिए बन जाती है कि ये फ्लैगशिप ग्रेड सीरीज नहीं है। लाइक अगर आप Honor के फ्लैगशिप्स की बात करते हैं तो वो यूजुअली मैजिक सीरीज के नाम से आते हैं, बट इस सीरीज के अंदर हर बार हम देखते हैं कि कोई एक चीज ऐसी जरूर होती है जिसको देख के आप कहते हो कि भाई ये तो फ्लैगशिप में पहली बार नहीं डालनी चाहिए थी, क्योंकि इस सीरीज के अंदर ऑल्दो ये मिड रेंज सीरीज है, इसके अंदर इनोवेशन हो रही होती है और कोई ना कोई एक या दो ऐसे फीचर जरूर होते हैं जो कि इस मोबाइल फोन को या इस सीरीज के मोबाइल फोन को इंटरेस्टिंग बना रहे होते हैं, और वो इस मोबाइल फोन के अंदर भी मौजूद है। काफी सरप्राइज हुआ और मैंने एक्चुअल में टेस्ट आउट भी किया उनको, तो हम उस चीज को डिस्कस करेंगे। Honor 90 हमारे पास यहाँ पर मौजूद है। जो वेरिएंट मेरे पास आया है वो इसका बारह पाँच सौ बारह वाला वेरिएंट है। इसका आठ जीबी दो सौ छप्पन जीबी वाला वेरिएंट भी आता है। मुझे बताया ये गया है कि ये अंडर टू थाउजेंड dirhams के प्राइस टैग के अंदर लॉन्च होगा दुबई की मार्केट के अंदर। ऑब्वियसली ये UAE की मार्केट और मिडिल ईस्ट मार्केट का फोन है, तो आप प्राइसिंग कन्वर्ट कर सकते हैं जहां से भी आप ये वीडियो देख रहे हैं। आप इंडिया से देख रहे हैं, पाकिस्तान से देख रहे हैं, सऊदी से देख रहे हैं, आप एग्जैक्ट प्राइसिंग कन्वर्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर जो UAE की dirham वाली प्राइस है वो डाल दूंगा, आप डेफिनेटली इसको चेकआउट कर सकते हैं। जो कलर हमारे पास आया है इसका नाम यहाँ पर लिखा नहीं हुआ, क्योंकि जिस टाइम तक ये यूनिट हम तक पहुंचा था उस टाइम तक I think इसका नाम एग्जैक्टली फाइनलाइज भी नहीं हुआ था। तो आपको दिखा देता हूँ कि कलर कौन सा है, और मेरी टीम जो है वो होपफुली यहाँ पर साइड पर जो इसका पूरा डिटेल एरिया है ना वो डाल देगी। अब ये जो कलर है ये सिर्फ कलर नहीं है, ये फिनिश भी है। ये एक और चीज़ है जो कि Honor हम देख रहे हैं कि काफ़ी टाइम से कर रहा है, जहां पर बाकी कंपनीज कलर को जो है वो चेंज करती रहती हैं। Honor के केस में हमने देखा है कि ये यूजुअली कलर नहीं बल्कि फिनिश के ऊपर बात कर रहे होते हैं। और यहाँ पर भी अगर आप देखें तो ये मोबाइल फोन ऊपर वाली साइड पर एक डिफरेंट पैटर्न में आ रहा है और नीचे वाली साइड पर ये एक डिफरेंट पैटर्न में आ रहा है। ये आ, मैं इसको एक्सप्लेन नहीं कर सकता, बट इसको मैं एक्सप्लेन ऐसे करूंगा। आपने कभी देखा है कि पानी के निशान पड़ जाते हैं और उसके ऊपर आप हाथ फेरे तो आपको फील होता है कि कुछ है लेकिन कुछ है भी नहीं। ये उसी तरह की चीज है, बट उसको परमानेंट कर दे और उसको अच्छे तरीके से कर दे कि मतलब उसमें एक डिजाइन बन जाए। पानी का निशान तो ऐसे ही पड़ जाता है ना, तो उस टाइप की जो फीलिंग है ना हाथ के ऊपर आ रही है कि बिल्कुल स्लाइट है। ये ऐसे नहीं है कि जैसे कोई चीज प्रिंट हुई हो, ये बड़ी एक वियर्ड किस्म की फीलिंग है, लेकिन इसकी वजह से मोबाइल फोन जहां से आपने पकड़ना होता है उसमें ग्रिप भी ऐड हो रही है और ये ओवरऑल मोबाइल फोन की जो एस्थेटिक है उसको भी काफी बेहतर बना देता है। बैक साइड पर जो आपका कैमरा सेटअप है वो फर्स्ट लुक के अंदर जो Honor की नंबर सीरीज पहले आती थी उसी टाइप का दिखता है।
बट रियलिटी ये है कि इस बार इसको एक ओवल शेप जो है वो दे दी गई है और उसकी वजह से साइड पर ये गोल्डन टाइप के रिंग्स डाल दिए गए हैं। तो आप जब इसको मूव अराउंड करते हैं ये एक बहुत ही डिफरेंट टाइप का जो पैटर्न है वो प्रोवाइड करता है। यहाँ पर आपको आपकी मल्टीपल एलईडीज वाली फ्लैश भी देखने को मिल जाती है और ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। नीचे वाली साइड पर टाइप सी की पोर्ट है, उसके अलावा आपकी सिम स्लॉट यहाँ पर मौजूद है और साइड पर आपके बटन्स वगैरह दे दिए गए हैं। ऊपर वाली साइड खाली है और इस साइड पर आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता। ये काफ़ी हद तक प्लेन साइड जो है वो रख दी गई है। इसको मैं ऑन कर लेता हूँ। इसको ऑलरेडी हम सेटअप कर चुके हैं, मेरी टीम ने इसको ऑलरेडी सेटअप कर दिया था, बल्कि ये ऑन ही है। लेकिन हम बॉक्स के अंदर बाकी चीज़ें देख लेते हैं क्योंकि हम फिर भूल जाएंगे। यहाँ पर आपको एक कवर देखने को मिल जाता है जो कि सिलिकॉन कवर है। ज़्यादा कुछ नहीं बनाया गया, बट यहाँ पर वही ओवल शेप जो है उसको रखा गया है ताकि वो जो गोल्ड कलर है वो एक्सेंट हो सके और साइड पर ऑनर की ब्रांडिंग की गई है। एक सिम इजेक्शन पिन देखने को मिल जाती है, इसको भी मैं रिमूव कर लेता हूँ क्योंकि मैं देखना चाहूँगा कि इस मोबाइल फ़ोन के अंदर सिम की क्या सिचुएशन है। लेकिन सबसे पहले जो चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो है इस मोबाइल फ़ोन के अंदर मौजूद ये चार्जिंग केबल। ये मोबाइल फ़ोन एक काफ़ी बड़ी और पावरफुल चार्जिंग केबल के साथ आता है। इनफैक्ट अगर आप यहाँ पर देखें तो 6 एम्पेयर की जो रेटिंग है वो इस पर लिखी हुई है। उसकी रीज़न ये है कि ऑल दो ये एक मिड रेंज मोबाइल फ़ोन है, ये 66 वाट की फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है और ये ऑनर की सुपर चार्ज टेक्नोलॉजी है जिसकी वजह से आप इसको टाइप सी के ऊपर आराम से फास्ट चार्जिंग जो है वो कर सकेंगे। मोबाइल फ़ोन यहाँ पर हमारे पास ऑन तो ऑलरेडी हो चुका है, तो इसके अंदर ज़रा सिम स्लॉट को देख लेते हैं। और मैंने आपको बताया ना कि भाई ये मोबाइल फ़ोन बहुत ही यूनिक है as compare to the rest of the devices. आपको दो सिम स्लॉट देखने को मिल जाती है। भाई उसकी रीज़न ये है कि ये मोबाइल फ़ोन जो है अगर आप इसको कंपेयर करें किसी भी दूसरे मिड रेंजर से तो बहुत डिफरेंट इसलिए है कि इसके अंदर आपको जो ओवरऑल सिनेरियो है ना वो बिल्कुल ही फ्लिप मिलता है। यूजुअली हमने देखा है कि दो तरह के मिड रेंजर आते हैं। एक तो वो मिड रेंजर होते हैं जो कि बनाए ही मिड रेंजर के तौर पे गए होते हैं, जिनके अंदर हर चीज़ बिल्कुल मिड रेंज की कर दी जाती है, प्रोसेसर से लेकर डिस्प्ले से लेकर कैमरा तक। फिर हमें उस तरह के मोबाइल फोन मिलते हैं जिसमें सिर्फ गेमिंग पे फोकस होता है, वहां पर गंदा कैमरा लगा के गंदा डिस्प्ले लगा के जो प्रोसेसर है वो फ्लैगशिप लगा दिया जाता है, जिसकी वजह से परफॉर्मेंस आपको फ्लैगशिप ग्रेड की मिल जाती है, बट बाकी हर चीज जो है वो लो एंड हो जाती है। इस मोबाइल फोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 7 जेन 1 का चिपसेट देखने को मिल रहा है, जो कि बेसिकली स्नैपड्रैगन की जो पिछली जनरेशन का फ्लैगशिप चिपसेट था उस जैसी परफॉर्मेंस प्रोवाइड करता है और उससे बेहतर किस्म के सेंसर देता है। बट उसके साथ हर चीज जो लगाई गई है वो फ्लैगशिप है। फॉर एग्जांपल इसके अंदर जो डिस्प्ले लगाया गया है ये 1600 निट्स का डिस्प्ले है जो कि H D R ten plus support करता है। तो आप अमेजॉन प्राइम या नेटफ्लिक्स देखना चाहते हैं, ये H D R ten plus supported display है। यही नहीं, ये डिस्प्ले पी डब्ल्यू एम डिमिंग को भी सपोर्ट करता है। मैंने इसके ऊपर एक रील ऑलरेडी अपलोड की हुई है जहां पर इवन जो लेटेस्ट फ्लैगशिप आईफोन है वो इस चीज़ को सपोर्ट नहीं करता। और ये बड़ी यूनिक चीज़ है। उसकी रीज़न ये है कि ये एक ऐसी चीज़ है जो देखने में नज़र नहीं आती लेकिन आपकी आंखों को इफेक्ट करती है और आपकी आंखों के ऊपर स्ट्रेन डालती है। जितने भी मोबाइल फोन हम लोग इस्तेमाल करते हैं वो रिफ्रेश हो रहे होते हैं और वो एक खास स्पीड के ऊपर रिफ्रेश हो रहे होते हैं। नॉर्मल मोबाइल फोन स्लो रिफ्रेश होते हैं, उसकी वजह से आपकी आंखों पर स्ट्रेन पड़ता है। ये जो मोबाइल फोन है ये 3840 टाइम्स रिफ्रेश हो सकता है, जिसकी वजह से आपकी आंखों का जो स्ट्रेन है वो बहुत कम रहता है। और इस चीज़ को आप दिखा भी सकते हैं अगर आप एक स्लो मोशन कैमरा को यूज़ करें, जो कि हमने यहाँ पर टेस्ट आउट कर भी लिया था। इसके अलावा यहाँ पर जो डिस्प्ले लगाया गया है, प्रॉपर कर्व डिस्प्ले लगाया गया है, ये एक एमोलेड डिस्प्ले है। यहाँ पर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी आपको देखने को मिल जाता है। और मजेदार बात यह है कि ये 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को भी सपोर्ट करता है। तो इस मोबाइल फोन के अंदर आपको जो स्पीड है उस साइड से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। जो वेरिएंट मेरे पास मौजूद है ये बारह जीबी वाला वेरिएंट है और हमने इसको टेस्ट आउट किया, ये ऑलमोस्ट सात लाख बीस हजार के करीब का स्कोर प्रोवाइड करता है। तो कहने का मकसद ये है कि ऑलमोस्ट फ्लैगशिप लेवल का जो स्कोर है वो एन टू टू के ऊपर आपको ये प्रोवाइड कर रहा है। यहाँ पर जो गेमिंग है, इंटरेस्टिंग इनफ गेमिंग के अंदर हमने सबसे कम डिफरेंस फील किया है एक फ्लैगशिप चिपसेट की निस्बत। पबजी की अगर आप बात करते हैं तो भाई स्मूथ के ऊपर ही आपको एक्सट्रीम फ्रेम रेट प्रोवाइड कर देता है, जबकि अगर आप बैलेंस, एचडीआर या अल्ट्रा एचडी यूज करते हैं तो उन तीनों के ऊपर आपको अल्ट्रा फ्रेम रेट की ऑप्शन देखने को मिल रही है। जो बिल्कुल टॉप एंड डिवाइसेज होती हैं वो 90 हर्ट्ज की ऑप्शन प्रोवाइड करती हैं, 90 फ्रेम्स की सॉरी ऑप्शन प्रोवाइड करती हैं। वो हमें पबजी में देखने को नहीं मिली, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी बंदा उस तरह की चीज़ जो है वो इस मोबाइल फ़ोन से वैसे भी एक्सपेक्ट कर रहा होगा, क्योंकि ये मोबाइल फ़ोन बाकी काफ़ी डिपार्टमेंट्स के अंदर आपको काफ़ी अच्छी स्पेसिफिकेशंस प्रोवाइड कर देता है। और अगर उन डिपार्टमेंट्स की बात कर ही ली जाए तो भाई इसके अंदर जो दूसरी बड़ी हाईलाइट है वो है इस मोबाइल फ़ोन के अंदर लगाए गए कैमरास। 2000 dirhams से नीचे मेरे ख्याल से ये जो मोबाइल फ़ोन है ये सबसे ज़्यादा मेगापिक्सल्स के साथ आने वाला मोबाइल फ़ोन है। इनफैक्ट I think ये ओवरऑल पूरी दुनिया में जो मोबाइल फ़ोन्स आ रहे हैं उनमें सबसे ज़्यादा जो मेगापिक्सल वाला सेंसर लगाया जा रहा है जनरली वही सेंसर लेकर आता है। इसके बैक साइड पर आपको 200 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि इसका मेन फ्लैगशिप कैमरा है। और ऑनर के मुताबिक ये इतना ज़्यादा पावरफुल है कि ये 200 मेगापिक्सल का कैमरा आपको इतनी डिटेल इमेज दे देगा कि आपको टेलीफोटो लेंस की भी जरूरत नहीं है। पर्सनली मुझे ऐसा लगता है कि टेलीफोटो लेंस फिर भी डाल देना चाहिए था, क्या ही चला जाता। बट इस मोबाइल फोन के अंदर 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल दिया गया है, जो कि मैं कहूंगा कि अगेन मिड रेंज लेवल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है। और उसके अलावा आपको एक डेप्थ सेंसर जो है वो देखने को मिल जाता है। लेकिन फ्रंट है जहां पर चीजें वाकई अच्छी हो जाती हैं। ये मोबाइल फोन एक बहुत ज्यादा पावरफुल सेल्फी कैमरा के साथ आता है। इनफैक्ट इस मोबाइल फोन के फ्रंट साइड के ऊपर जो कैमरा लगाया गया है ये 50 मेगापिक्सल की सेल्फीज आपको प्रोवाइड कर सकता है। फ्रंट कैमरा 50 मेगापिक्सल का लगाया गया है। और हमारी टेस्टिंग के मुताबिक जो एक चीज हमने नोटिस की है वो ये है कि ऑनर की कलर ग्रेडिंग बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। इनफैक्ट यहां तक मैं कह सकता हूं कि ये उन कुछ फोन्स में से है जिसमें आप तस्वीर खींचेंगे, आप कोई फिल्टर नहीं लगाएंगे, आप कुछ नहीं लगाएंगे, आप सीधा इंस्टाग्राम पे पोस्ट करेंगे, क्योंकि आपको ऐसा लगता है कि आपने एक तस्वीर किसी डीएसएलआर से खींचकर किसी दोस्त को भेजी, उसने एडिट करके आपको वापस भेजी है। ये इतनी मजेदार इमेजेस प्रोवाइड करता है। और मैं इसकी इमेजेस को, अब ऑनर वाले मुझे इस पे बोलेंगे, मैं इसकी इमेजेस को ऑनर मैजिक 5 से भी कंपेयर कर सकता हूं, which is a great thing. Obviously अब कुछ मैजिक 5 वाले यूजर इस पे शायद गुस्सा भी कर जाएं, बट इस मोबाइल फोन की जो तस्वीरें हैं वो सीरियसली बहुत ज़्यादा मज़ेदार हैं। यहाँ पर नाइट मोड आपको देखने को मिल जाता है। और एक और चीज़ जो कि बड़ी इंटरेस्टिंग है वो ये है कि इसका जो फ्रंट कैमरा है वो भी एक वाइड एंगल कैमरा लगाया गया है। तो आपके पास ऑप्शन है कि आप इसको सुपर वाइड एंगल करके दोस्तों के साथ तस्वीर खींच सकें, या फिर आप इसको थोड़ा सा पंच इन कर कर एक अंदर अच्छी क्वालिटी की जो पिक्चर है वो खींच सकते हैं। मल्टी वीडियो मोड भी यहाँ पर दिया गया है, बट इसके अंदर एक और फीचर मौजूद है जो कि मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है, और वो है एआई व्लॉग का फीचर। इस मोबाइल फोन के अंदर कैमरा में आपको अब एआई देखने को मिल जाती है, जिसका फायदा ये है कि आप बहुत ज़्यादा तस्वीरों को खींचें, वीडियोस को खींचें, उसके बाद उनको सेलेक्ट करें, ये ऑटोमेटिकली उसको एक व्लॉग की फॉर्म में एडिट करके आपको दे देगा, जिसको आप टिकटॉक के ऊपर लगा सकते हैं, जिसको आप इंस्टाग्राम पे लगा सकते हैं। तो आपको व्लॉग को एडिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये बहुत ज़्यादा चीज़ें डाल देता है, ये टेक्स्ट भी डाल देता है, ये अक्सर म्यूजिक भी डाल देता है, और ये उसको फुल ऑन व्लॉग के फॉर्मेट के अंदर कर देता है, जो कि मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है। मल्टी वीडियो मोड जो है ये भी व्लॉगर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जब आप कोई चीज़ एक्सप्लेन कर रहे हैं तो आप फ्रंट और बैक कैमरा दोनों को ओपन कर सकते हैं, which is again a really nice feature to have. Overall सब फीचर्स आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आप इसके कैमरा से एक्सपेक्ट करते हैं, including super macro mode. Finally भाई अगर आप बात करते हो इस मोबाइल फोन की, तो इसकी जो बैटरी लाइफ है वो भी काफी ज्यादा एफिशिएंट है, क्योंकि इसके अंदर स्नैपड्रैगन सेवन जेन वन लगाया गया है, जो कि एक लेटेस्ट चिपसेट है। ये वाईफाई सिक्स को भी सपोर्ट करता है और फाइव जी को भी प्रॉपरली सपोर्ट करता है और लेटेस्ट वर्जन को सपोर्ट करता है। और ये पांच हज़ार एम ए एच की बैटरी के ऊपर आराम से आपको डेढ़ दिन का बैटरी बैकअप दे देगा। और अगर आपकी बैटरी कम हो भी जाती है तो ये जो 66 वॉट का चार्जर है ये 20% बैटरी आपको 5 मिनट के अंदर दे सकता है, और उस पा-, 20% बैटरी से आपके आराम से 6 से 7 घंटे निकल जाएंगे जिसमें आप रेगुलर फोन को यूज कर रहे होंगे। तो मोबाइल फोन ओवरऑल एक काफी सॉलिड डिवाइस है। और अगर आप एक ऐसा बंदा है जो कि फ्लैगशिप के पैसे नहीं खर्चना चाहते, बट आप चाहते हैं कि मोबाइल फोन दिखने में भी कूल हो और जब आप यूज करें आपको फील ना हो कि आप फ्लैगशिप यूज नहीं कर रहे, तो भाई आप डेफिनेटली इस मोबाइल फोन को चेकआउट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक छोड़ दूंगा अगर आप फर्दर डिटेल्स देखना चाहते हैं। वीडियो पसंद है तो जरूर लाइक कर दीजिएगा। UAE की मार्केट में अंडर 2000 dirhams आपको कौन सा मोबाइल फोन पसंद आता है, आ, मुझे नीचे कमेंट्स में आप लोग बता सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। This is Bilal signing off. अल्लाह हाफिज।